Hello everyone and uh, welcome back to AD Technovation. I am Amit and आज के इस इम्पोर्टेंट वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे बहुत ही मेजर uh, दो टॉपिक जो आप लोग ज़रूर देखिए, uh, आपको ज़रूर देखना चाहिए अगर आप ऑनलाइन कमा रहे हैं, अभी ऑनलाइन कमाते हैं, और स्पेशली अगर आप बिटकॉइंस या हम कहें क्रिप्टो करेंसीज में कमा रहे हैं, डील करते हैं या इन्वेस्ट कर रहे हैं, तो आप लोगों को ये वीडियो ज़रूर देखना चाहिए। और इससे भी इम्पोर्टेंट है, आज हम बात करेंगे भारत की डिजिटल करेंसी जो RBI reserve bank of India के द्वारा लॉन्च की जा सकती है। बहुत ही जल्दी इसकी पूरी संभावना बन गई है। आरबीआई के गवर्नर ने इसके बारे में क्या कहा है वो भी डिस्कस करेंगे। और ये सारा जो सिनेरियो है, जो क्रिप्टो करेंसी जो बिल लेकर आ रही है गवर्नमेंट, और यहाँ पर जो करेंसी करेंसी लॉन्च की जा रही है डिजिटल करेंसी, आरबीआई ने के गवर्नर ने इसका इंडिकेशन दिया है, वो किस तरह से आप लोगों को इफेक्ट कर सकती है ऑनलाइन कमाने वालों को या क्रिप्टोज में डील करने वालों को, एंड इस चीज़ को हम डिस्कस करेंगे। प्लीज़ वीडियो पूरा देखिए, आप लोगों को इससे ज़रूर हेल्प होगी। तो आप लोग ये बात अच्छी तरह से जानते हो कि क्रिप्टो करेंसीज को लेकर एक बिल यहाँ पर आने वाला है और इसको लेकर काफ़ी पैनिक लोगों में है जो क्रिप्टोज में डील कर रहे हैं कहीं ना कहीं, और इसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा मार्केट पे भी फर्क पड़ रहा है पड़ रहा है और बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट हो रही है। तो ये जो पैनिक की वजह से लोग इंतज़ार कर रहे हैं कि ये जो बिल है इसमें क्या आने वाला है, क्या क्रिप्टो करेंसीज बैन होने वाली हैं यहाँ पर, और अगर ऐसा होगा तो काफ़ी लोगों को इससे बहुत फ़र्क पड़ने वाला है। और दूसरी चीज़, अगर नहीं होगा तो क्या होगा, तो इसी चीज़ पर हम आज डिस्कस कर रहे हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल देखो, यहाँ पर अभी आरबीआई के जो गवर्नर हैं, अगर आरबीआई के गवर्नर का अभी स्टेटमेंट हम देखें तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के गवर्नर ने कुछ इंडिकेशंस दिए हैं और इन्होंने जो खास बात कही है उसको लेकर जो एक चीज़ें निकल कर आ रही हैं वो हम समझेंगे। इन्होंने जो खास बात कही है, इन्होंने इस बात पर जोर दिया है अभी कि इनसे जब पूछा गया क्रिप्टो करेंसीज को लेकर, तो इन्होंने क्रिप्टो करेंसीज को लेकर ये इंडिकेशन नहीं दिया कि they are positive, government is positive about these crypto currencies. अगर आपको याद होगा, अगर गवर्नमेंट पॉजिटिव होती तो कभी भी इसको लेकर uh, जो कोर्ट में केस चला, सुप्रीम कोर्ट तक uh, ये केस गया और सुप्रीम कोर्ट ने हालांकि उस समय मना कर दिया था कि नहीं आप गवर्नमेंट जो है वो या आरबीआई ने जो आरबीआई इसको लेकर गया था बेसिकली, तो उन्होंने उनने जो कहा था कि नहीं, आरबीआई को मना कर दिया था कि आप इसको रेगुलेट, आप इसको बैन नहीं कर सकते, क्योंकि आरबीआई ने रिकमेंड किया था कि ये हमारी अर्थव्यवस्था के लिए जो क्रिप्टो करेंसीज हैं, बिटकॉइंस एंड ऑल that, तो वो सेफ नहीं है या उनके लिए उससे हमारी अर्थव्यवस्था पर, कंडीशन पर सही प्रभाव नहीं पड़ेगा। तो इसको सुप्रीम कोर्ट ने उस समय मना कर दिया था। अब उसी के बाद जहां यहाँ पर ये जो गवर्नमेंट है, यहाँ पर एक बिल लेकर आ रही है इसी वजह से, और बिल तभी लाए जाते हैं जब you know एक चारा नहीं बचता कहीं ना कहीं और उसको बिल के जरिए you know amendment करना होता है। तो एक बिल यहाँ पर लेकर आ रही है और इस बिल को you know clear किया जाएगा। तो ये जो बिल है यहाँ पर प्रेजेंट किया जाएगा और इसको अगर अप्रूवल क्लियर हो जाता है और जो लॉन्च हो जाता है तो यहाँ पर क्रिप्टोज के बैन की बात की जा रही है। तो अगर आरबीआई गवर्नर ने जो जो कहा है यहाँ पर उनकी स्टेटमेंट पर हम गौर करें तो आरबीआई गवर्नर ने ये चीज़ तो क्लियर की है कि वो क्रिप्टो करेंसीज को लेकर पॉजिटिविटी नहीं रखते हैं। अकॉर्डिंग टू मी, आप अगर उनका इंटरव्यू देखेंगे तो they are not in the favour exactly, but the point is वो ब्लॉकचेन के फेवर में हैं। ओके, ब्लॉकचेन सिस्टम जो चलता है uh, कहीं ना कहीं आपको पता ही होगा क्रिप्टो करेंसीज को लेकर, तो उन्होंने कहा है, इसका समर्थन किया है उन्होंने कि क्रिप्टो करेंसीज में सॉरी जो ब्लॉकचेन सिस्टम है वो अपनी जगह सही है और इसको इस्तेमाल किया जाना चाहिए इस टेक्नोलॉजी के उस सिस्टम को। लेकिन उसी के साथ में डिजिटल करेंसी जो इंडिया की है लॉन्च करने की बात की जा रही है उनके द्वारा। तो अगर आप इसको समझने की कोशिश करें थोड़ा सा, तो गवर्नमेंट का जो नजरिया है या आरबीआई गवर्नर ने जो कहा है कहीं ना कहीं कि क्रिप्टो करेंसीज को इतना ज्यादा वो you know value नहीं दे रहे हैं, उनकी नजर में शायद उतना you know सही नहीं है और उतने वॉलेटाइल है ये चीज और उनको सेफ नहीं लगती है, व्हाटएवर, ये एक मेरा परसेप्शन है, मे बी मैं रॉन्ग हूँ, लेकिन आप उस इंटरव्यू को देखेंगे तो समझ पाएंगे। और उन्होंने इस सिस्टम को तो सही बताया और इसीलिए उन्होंने डिजिटल करेंसी लॉन्च करने की बात कही है। तो उन्होंने कहा इसका बेस जो है वो एक जो सिस्टम चल रहा है वो तो सही है, लेकिन जिस तरह से क्रिप्टो करेंसी दुनिया में चल रही है वो सिस्टम थोड़ा रिस्की है, इसलिए हम अपनी डिजिटल करेंसी लाएंगे और आत्मनिर्भर भारत चल ही रहा है, तो कहीं ना कहीं इस टेक्नोलॉजी को अपने सिस्टम के हिसाब से सिक्योर करेंगे। अब ऐसा इन्होंने क्यों कहा है, देखो, क्योंकि आपको पता है कि जितनी भी क्रिप्टो करेंसीज इंडिया में या ग्लोबली यूज हो रही हैं उनमें एक प्रॉब्लम रहती है कि क्रिप्टो करेंसीज का बेसिकली प्रॉब्लम ये होता है कि वो रेगुलेटेड नहीं है, तो इसी वजह से ये प्रॉब्लम आती है। डिसेंट्रलाइज है, यानी कि उन पर किसी भी संस्था का, किसी भी बैंक का, कंट्री का एक तरह से अधिकार नहीं है, तो उसके लिए नियम नहीं है कोई भी, कहीं ना कहीं कोई सेंट्रल अथॉरिटी नहीं है, जैसे हर जगह होती है। हमारे यहाँ जितने भी बैंक हैं उनके ऊपर आरबीआई है, तो हर जगह हर बैंकिंग संस्था पर या फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन पर कोई पकड़ होती है किसी संस्था की कि भाई कोई दिक्कत हो तो वो उसको हैंडल कर ले और लोगों का नुकसान ना हो। लेकिन क्रिप्टो करेंसीज के साथ ऐसा नहीं है, ये डिसेंट्रलाइज है, इस पर कोई सेंट्रल अथॉरिटी नहीं है पूरे वर्ल्ड में, और इसी वजह से ये रिस्की बहुत ज्यादा रहता है और इसको कोई भी इनकार नहीं करेगा। सबसे बड़ा फैक्टर इसमें यही है। भले ही इसकी प्राइसेस बहुत हाई हैं, बड़े-बड़े लोग इसमें इन्वेस्ट कर रहे हैं, बहुत ज्यादा कमाई का ऑप्शन है इसमें, ज़बरदस्त तरीके से रिटर्न मिलता है, लेकिन रिस्क इसका बना रहता है और ये कोई भी इनकार नहीं करता है। तो इसी वजह से ये चीज़ है। तो कहीं ना कहीं जो आरबीआई के गवर्नर ने कहा, इसीलिए उन्होंने नई डिजिटल करेंसी को लॉन्च करने की बात यहाँ पर रखी है बेसिकली। ओके, तो ये जो नई डिजिटल करेंसी होगी और वो डिजिटल करेंसी इंडिया में उसी तरह से काम करने का प्रयास करेगी जिस तरह से क्रिप्टो करेंसीज काम करती हैं, लेकिन ये आरबीआई के द्वारा रेगुलेटेड होगी। तो यानी कि आरबीआई इसको हैंडल करेगा और यहाँ पर पकड़ बनाए रखेगा जिससे कि कोई भी यहाँ पर धोखाधड़ी हो तो है हमारे लिए आरबीआई होगा। तो अब डिजिटल करेंसी या डिजिटल करेंसी का क्या इस्तेमाल रहेगा इंडिया में वो हम किसी और टॉपिक में डिस्कस करेंगे। लेकिन यहाँ पर अगर डिजिटल करेंसी इंडिया की ही यूज की जाएगी और बाकियों को बैन कर दिया जाएगा तो हम इंडिया में लिमिटेड तो रहेंगे लेकिन सेफ रहेंगे, ये चीज तो फैक्ट है, और ग्लोबल में जो चीज नहीं है। अब बात आती है यहाँ पर डिजिटल करेंसी के केस में या जो ग्लोबल करेंसी जो क्रिप्टो करेंसीज हैं, अगर वो बैन होती है या नहीं होती है तो उसका सारा खेल बचा हुआ है अब क्रिप्टो बिल पर। ओके, जो बिल करेंसी बिल है, क्रिप्टो करेंसी पर जो बिल है, अभी हालांकि पार्लियामेंट सेशन में इसको नहीं रखा गया है, लेकिन अगर रखा जाएगा और जैसा कि रखा ही जाएगा कहा जा रहा है आगे पीछे, तो जब तक ये बिल नहीं आता है तब तक ये बात कहना बहुत इंपॉसिबल है, क्योंकि इस बिल में क्या होगा एग्जैक्टली वो अभी किसी को नहीं पता है। सब एक स्पेकुलेशंस लगा रहे हैं कि भाई ये होगा वो होगा, लेकिन एग्जैक्टली इसके बारे में अभी किसी को कुछ भी नहीं पता है। तो अगर यहाँ पर बैन होता है तो भाई बहुत लोगों को ऑलरेडी प्रॉब्लम हो रही होगी और हो सकती है, क्योंकि बहुत से लोग इसमें ज़बरदस्त इन्वेस्टमेंट इंडिया से भी कर रहे थे। और अगर नहीं होता है तो गवर्नमेंट इसको रेगुलेट भी कर सकती है। रेगुलेट का मतलब है इस पर सख्त नियम बना सकती है, you know उससे भी कुछ ना कुछ फर्क पड़ेगा, काफी फर्क पड़ेगा। हाँ, ये जरूर है कि अगर बैन होती है तो वो बिल्कुल ही बैन बच जाएगी, लेकिन अगर नहीं होती है, अगर रेगुलेट करता है, इसको कंट्रोल करता है, कहीं ना कहीं कुछ नियम बनाता है गवर्नमेंट, बनाती है गवर्नमेंट, तो इस बिल के साथ तो थोड़ी बहुत राहत रहेगी, लेकिन कुछ ना कुछ बड़ा परिवर्तन तो जरूर होगा। तो सारा खेल अब बिल पर अटका हुआ है। अब बिल जब तक नहीं आता तब तक कोई भी सांस रिलैक्स नहीं हो सकता, you know चैन की सांस नहीं ले सकते, क्योंकि तब तक आप लोगों को ये नजर रखनी होगी कि यहाँ पर आ, कुछ भी चेंजेस होंगे तो उनका इम्पैक्ट तो आएगा आ, किसी ना किसी फॉर्मेट में। ओके, और रही डिजिटल करेंसी की बात, तो ये बहुत अच्छा एक कदम हो सकता है बिल्कुल, क्योंकि डिजिटल करेंसी इंडिया को भी वो फायदा देगी जो कि क्रिप्टो करेंसी दे रही है, है ना। जो आपको अपने पैसे फिजिकल फॉर्मेट में रखने की दिक्कत नहीं होगी, डिजिटली भी आप इस करेंसी को कहीं भी खरीदारी करने के लिए यूज कर सकते हैं, जिस तरह से ब्लॉक जिस तरह से बिटकॉइंस और क्रिप्टोज को यूज करते हैं और इसीलिए ये फेमस भी हो रही हैं। तो क्यों ना इस टेक्नोलॉजी को फायदा लेते हुए इंडिया अपनी ही एक टेक सिस्टम बनाए, और ये इन्होंने सोचा हुआ है कहीं ना कहीं। लेकिन इसके अलग चैलेंजेस रहेंगे, ये बात सही है। और देखो दोनों ही पक्ष हैं, अगर क्रिप्टोज में डील करते हो तो वो सारे फैक्टर हमेशा से थे, रिस्क हमेशा बना रहता है वहां पर, इसलिए गवर्नमेंट इसको लेकर सीरियस है। तो कुछ भी हो सकता है। बिल को लेकर अभी आप वेट करो, अगर इसको लेकर जब क्लैरिटी से इंफॉर्मेशन आएगी तभी कुछ क्लियर होगा, ये मेरा मानना है। देखो मेरा पॉइंट ऑफ व्यू है, आ, उसके बाद ही सारी चीजें क्लियर होंगी, अदरवाइज तब तक सब कुछ स्पेकुलेशन है और अंदाजे लगाए जा सकते हैं। और डिजिटल करेंसी मुझे एक अच्छी बात लगी जो कि इंडिया के पर्सपेक्टिव से बहुत अच्छा है। आगे हम इस पर ज़रूर बात करेंगे अपने आगे आने वाले वीडियोस में। तो फिलहाल आप लोगों को इस वीडियो से अगर कुछ हेल्प हो पाएगी तो आप ज़रूर इसको आप शेयर कीजिएगा। अभी ध्यान रखें, बिल का वेट करें, बिल को देखें, उस पर नज़र बनाए रखें। मैं भी आपसे शेयर करूंगा क्या आने वाला है इस बिल में, अगर लॉन्च होता है या इसकी क्या इन्फॉर्मेशन आती है। फिलहाल इस पर ध्यान रखना ज़रूरी है और इस बात से कोई भी कितना भी इनकार करे नहीं, इसको हम अवॉइड कर सकते कि जब तक बिल नहीं आता है, क्लैरिटी नहीं है, सब कुछ स्पेकुलेशन है, अंदाजे हैं। तो बस यही मेरा कहना है। एंड uh, यहाँ पर आज का वीडियो इसी की चीज़ के बारे में था, आगे भी मैं इस पर डिस्कशन करूंगा। आप लोगों की हेल्प के लिए वीडियो बनाया था, आप लोगों ने रिक्वेस्ट की थी। हम नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं और कुछ और डिस्कस करेंगे, कुछ बेटर। आप लाइक शेयर कीजिए एंड चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन जरूर प्रेस कीजिए। All the best.